नमस्कार, मैं हूं आशीष। धर्म कर्म में अब बात करते हैं आज के पंचांग की।
मंगलवार 5 सितंबर 2023, शुभ विक्रम संवत 2080, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत 1945, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मास सफर 18, अयन दक्षिणायन, ऋतु शरद, मास भाद्रपद, पक्ष कृष्ण।
अब बात करते हैं आज की तिथि की और आपको बताते हैं कि ये किस तरह से आपके लिए फलदायी होगी।
शुभ तिथि षष्ठी नंदा संज्ञक तिथि अपराह्न तीन बजकर सैंतालीस मिनट तक, तदंतर सप्तमी भद्रा संज्ञक तिथि है। षष्ठी तिथि में काठ के दातुन, यात्रा, उपटन व चित्रकारी के कार्यों को छोड़कर युद्ध, वास्तु अलंकार व अन्य मांगलिक कार्य सिद्ध होते हैं। सप्तमी तिथि में विवाहादि समस्त शुभ व मांगलिक कार्य शुभ कहे गए हैं।
चलिए अब आपको बताते हैं नक्षत्रों का आज कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहेगा और आपके ऊपर इसका क्या असर रहेगा।
नक्षत्र भरणी उग्र व धुमुक संज्ञक नक्षत्र प्रातः नौ बजे तक, तदंतर कृतिका मिश्र व धुमुक संज्ञक नक्षत्र है। भरणी नक्षत्र में साहस, दारुण, शत्रुमर्दन, बंधन, कुआ एवं कृषि संबंधी कार्य और कृतिका नक्षत्र में सभा, साहस, अग्निग्रहण, शत्रुनाश व विवादी कार्य करने योग्य हैं।
अब बारी है आपको आज के योग बताने की। साथ ही हम आपको बताएंगे आज का विशिष्ट योग।
योग व्याघात नामक नैसर्गिक अशुभ योग रात्रि ग्यारह बजकर तेईस मिनट तक, तदंतर हर्षण नामक नैसर्गिक शुभ योग है। विशिष्ट योग सर्वार्थ सिद्धि नामक शुभ योग व दोष समूह नाशक शक्तिशाली रवियोग नामक शुभ योग प्रातः नौ बजे से तथा त्रिपुष्कर नामक शुभाशुभ योग अपराह्न तीन बजकर सैंतालीस मिनट से अगले दिन सूर्योदय तक है। करण वणिज नामकरण अपराह्न तीन बजकर सैंतालीस मिनट तक, तदुपरांत अंतरात तीन बजकर तैंतालीस मिनट तक भद्रा व भद्रा के बाद भवादीकरण प्रारंभ हो जाएंगे।
अब जान लीजिए आज के व्रत, त्योहार, उत्सव और विशेष आयोजन के बारे में।
व्रतोत्सव आज हल षष्ठी व ललही छठ, बलदेव जयंती, शिक्षक दिवस, डॉक्टर राधा कृष्णन जयंती आदि व्रतोत्सव हैं।
अब आपको बताते हैं चंद्रमा की स्थिति कैसी है, दिशाशूल किस दिशा में रहने वाला है और राहु काल का समय कौन सा रहेगा।
चंद्रमा चंद्रमा अपराह्न तीन बजे तक मेष राशि में व इसके बाद वृष राशि में रहेगा। दिशाशूल मंगलवार को उत्तर दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज पूर्व दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहुकाल मध्यमान से अपराह्न तीन बजे से साय साढ़े चार बजे तक राहुकाल वेला में शुभ कार्यारंभ यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
अब आपको बताते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए, यानी कौन सा समय आपके किस कार्य के लिए उत्तम होगा।
शुभ मुहूर्त उपयुक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योगानुसार आज कृतिका नक्षत्र में सगाई व रोका आदि के यथा आवश्यक मुहूर्त हैं। श्रेष्ठ चौघड़िए आज प्रातः नौ बजकर अठारह मिनट से दोपहर बाद एक बजकर पचपन मिनट तक क्रमशः चर लाभ व अमृत तथा अपराह्न तीन बजकर तैंतीस मिनट से साय पाँच बजकर छह मिनट तक शुभ के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं एवं दोपहर बारह बजकर एक मिनट से दोपहर बारह बजकर पचास मिनट तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है, जो आवश्यक शुभ कार्यारंभ के लिए अत्युत्तम है।
अब आपको बताते हैं आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में।
आज जन्म लेने वाले बच्चे। आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम लो, अ, ई, उ, ए आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। अपराह्न तीन बजे तक जन्मे जातकों की जन्म राशि मेष व इसके बाद जन्मे जातकों की जन्म राशि वृष है। मेष राशि के स्वामी मंगल व वृष राशि के स्वामी शुक्र हैं। इनका जन्म स्वर्णपात से है। सामान्यतः ये जातक लोभी, होशियार, तेजस्वी, आशावादी, चालाक व वाचाल होते हैं। इनका भाग्योदय उनतीस वर्ष की आयु तक होता है। मेष राशि वाले जातकों के मान सम्मान में वृद्धि होगी, उच्च प्रतिष्ठित लोगों से संपर्क होगा।
तो आपने जान लिया आज के पंचांग, ग्रह नक्षत्र, चौघड़िया और आज जन्म लेने वाले बच्चों के बारे में। लेकिन यह भी ध्यान रखने वाली बात है, जैसा हम आपसे हमेशा कहते हैं कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर विश्वास रखते हैं। ईश्वर से कामना है आज का आपका दिन मंगलकारी हो। नमस्कार।